Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं शैलजा और आप सभी का स्वागत है मेरे कुकिंग चैनल Treats 26 में। आज मैं बनाने जा रही हूँ Chicken Seekh Kabab. तो चलिए बिना किसी देर के इसे बनाने की तैयारी करते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने एक कटोरी में चिकन लिया हुआ है और ये Boneless Chicken है। तो सबसे पहले मैं इसे एक प्रेशर कुकर में डाल रही हूँ और जिस कटोरी में मैंने चिकन लिया हुआ था उसी कटोरी में पानी भर के मैं कुकर में डालूँगी। और पानी डालने के बाद मैं आधा चम्मच के करीब इसमें नमक डालने वाली हूँ और इसे मीडियम फ्लेम पर मैं प्रेशर कुक कर लूँगी और ठंडा होने के बाद इसे पानी से निकाल करके अलग करके रख लेना है। तो यहाँ पर मैंने नमक डाल दिया है और जैसा मैंने बताया फ्रेंड्स, तीन सीटी आने तक मीडियम फ्लेम पर आप इसे पका लें और ठंडा होने के बाद आप इसे पानी से अलग करके रख लीजिए। तो मैंने तीन सीटी तक इसे पका लिया था फ्रेंड्स और इसे ठंडा भी कर लिया है। अब प्रेशर कुकर का ढक्कन मैं खोल रही हूँ, ये देखिए तो चिकन अच्छे से पक चुका है। तो इसे मैंने अलग कर लिया है और मैंने एक मिक्सिंग जार में इसे डाल दिया है, यहाँ आप देख सकते हैं। अब इसे मिक्सिंग जार में मैं ग्राइंड करने वाली हूँ और ध्यान रहे इसमें मैंने पानी नहीं डाला है। तो ढक्कन मैंने बंद कर दिया है फ्रेंड्स और इसे ग्राइंड करके मैंने एक बोल में डाल दिया है इसे। अब मैं डाल रही हूँ इसमें एक प्याज जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया था, कुछ धनिया की पत्तियाँ उसे भी मैंने पतला काट लिया है। उसके बाद मैं डाल रही हूँ दो चम्मच Cornflour. तो ध्यान रहे फ्रेंड्स, मैंने इसमें मैदा का इस्तेमाल नहीं किया, Cornflour का इस्तेमाल किया है। अब मैं डाल रही हूँ इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार। और लास्ट में मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच के करीब Garam Masala powder. अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और ध्यान रहे फ्रेंड्स, आपको इसमें पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। अगर इस तरह की टिक्कियाँ ना बने तब आप एक से दो चम्मच पानी डाल सकते हैं। चिकन में अपना पानी भी है फ्रेंड्स, जिसे हमने बॉईल करते टाइम डाला था, इसलिए आप एक्स्ट्रा पानी इसमें ना डालें। थोड़ी सी हरी मिर्च मैं डाल रही हूँ, इसे मिक्स कर लेते हैं इस तरह से। अब मैंने यहाँ पे स्क्यूअर्स लिया हुआ है फ्रेंड्स, इसे मैंने एक घंटे के लिए पानी में डुबो करके रखा हुआ था। अब चिकन को जिसे मैंने मिक्सी में पीस लिया था, थोड़ा-थोड़ा करके स्क्यूअर्स में लगाना है। तो मैं यहाँ पे एक स्क्यूअर ले रही हूँ और मिक्सचर जो है आप थोड़ा सा ही लें, जैसा मैं कर रही हूँ वैसे ही आपको करना है। ध्यान रहे फ्रेंड्स कि चिकन का जो मिक्सचर हमने तैयार किया है वो स्क्यूअर्स में बहुत ज़्यादा आपको नहीं लगाना है, नहीं तो वेट की वजह से ये अच्छे से नहीं चिपकेगा इसमें। तो जैसा मैं कर रही हूँ उसी तरह से आपको इसे बनाकर तैयार कर लेना है। तो धीरे-धीरे करके हथेली से आपको मिक्सचर को ऊपर की तरफ पुश करना है इस तरह से। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने एक स्क्यूअर्स को तैयार कर लिया है, इसी तरह से मैं बाकी स्क्यूअर्स को भी तैयार कर लूँगी।
मैंने यहाँ पे तवे को गर्म कर दिया और ऊपर से मैंने डाल दिया रिफाइंड ऑयल। तो बहुत ज़्यादा रिफाइंड ऑयल आपको नहीं डालना है फ्रेंड्स। तो एक एक करके सारे तैयार किए हुए स्क्यूअर्स को मैं इस पर रख रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने लंबे स्क्यूअर्स लिए हैं, आप चाहें तो छोटे स्क्यूअर्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्लेम मैंने लो टू मीडियम पे रखा हुआ है और तीन से चार मिनट होने के बाद मैं स्क्यूअर्स को पलट रही हूँ। तो इसी तरह से फ्रेंड्स पलट करके आप इसे पका लें। तो टोटल कुकिंग टाइम इसका 10 से 15 मिनट लो टू मीडियम फ्लेम पे हो सकता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि चिकन में अच्छा गोल्डन कलर आने लगा है। तो जैसा मैंने बोला आप इस तरह से पलट करके इसे पका लें। तो मैंने लंबे स्क्यूअर्स का इस्तेमाल किया था फ्रेंड्स, तो तवे में थोड़ा सा ये बर्न हो चुका है। आप छोटे वाले स्क्यूअर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं फ्रेंड्स। लंबे वाले स्क्यूअर्स में तवे पे थोड़ा सा ये बर्न होता ही है, ये देख सकते हैं आप। यहाँ पे सारे चिकन कबाब बनकर तैयार हो चुके हैं और मैंने इसे सर्व कर दिया है और साथ में Vinegar Vegetable Pickle भी सर्व कर दिया है फ्रेंड्स। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी अगर आपने इस रेसिपी को नहीं देखा है। आज के चिकन कबाब की रेसिपी कैसी लगी फ्रेंड्स मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर से बताएं और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। मैं मिलती हूँ आप लोगों से एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye and thank you for watching.